Hello everyone, welcome back to my channel. This is Jayutube.
आपका स्वागत है मेरे आज के इस नए वीडियो में। आज के इस नए वीडियो में मैं लेकर आई हूँ एक और new Kpop audition tutorial for 2023 जो कि होने वाला है ग्लोबल लेवल पर और इसे ऑर्गेनाइज कर रही है YG entertainment collaboration with YGMM company limited. So इसके ऑडिशन का नाम है
YG MM September monthly audition 2023।
इसके ऑडिशन से रिलेटेड सभी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी, जैसे कि ऑडिशन का पीरियड, ऑडिशन की क्वालिफिकेशंस, ऑडिशन की कैटेगरी, कैसे आपको वीडियोस और फोटोज़ को तैयार करना होगा, कितने मिनट की वीडियो होनी चाहिए और कैसे अपलोड करना है, और किस ऐप पर आपका ये ऑडिशन होने वाला है, किस मोड में ऑडिशन होने वाला है और क्या रिजल्ट अनाउंसमेंट होगा, ए टू जेड सभी डिटेल्स बताऊंगी इस वीडियो में। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए इसके ऑडिशन को अप्लाई करने के लिए। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पर नया आए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टैप कर दीजिए बेल आइकन पर, ताकि जब मैं कोई नया वीडियो डालूँ आपको पता चल जाए। और साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है। और साथ ही मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने में मदद कीजिए।
और साथ ही आप मुझे फेसबुक पेज और मेरा इंस्टाग्राम पेज Jayutube पर फॉलो कर सकते हैं, ताकि आने वाले अपकमिंग Kpop Audition के अपडेट्स, रिजल्ट अनाउंसमेंट के साथ साथ बीटीएस के अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन भी आपको वहाँ पर मिल सकते हैं। साथ ही आप लोगों के लिए मैंने काफ़ी प्लेलिस्ट भी बना रखी है। Kpop Audition Tutorials में आपको सारी Kpop Audition's मिल जाएंगे। उसके साथ Kpop Audition Tips में वो वीडियोज़ है जो आपको हेल्पफुल होंगी Kpop Audition को पास करने में। और साथ ही एक प्लेलिस्ट है twenty four seven always open ongoing auditions, उसमें जितनी भी वीडियोज़ है उस Kpop Audition के लिए आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं, जब भी आप अवेलेबल हो, आपको लगता है आप प्रिपेयर है Kpop Audition देने के लिए, तो आप उन सभी वीडियोस को देखकर आप किसी भी कोरियन एंटरटेनमेंट कंपनी के लिए अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी फोर सेवन। तो आप उस प्लेलिस्ट को चेकआउट कर लीजिएगा और जब आपको लगता है कि आप ऑलरेडी प्रिपेयर हैं Kpop Audition देने के लिए तो आप उसके लिए अप्लाई कर दीजिएगा।
Kpop Audition को पास करने में कुछ टिप्स एंड एडवाइसेस की जरूरत है तो ज्वाइन मेंबरशिप। मैं अपने यूट्यूब चैनल Jayutube पर आपको Kpop Audition के एडवाइसेस और टिप्स और Kpop Audition के ट्यूटोरियल्स देती हूँ। आई होप आप मेंबरशिप को ज्वाइन करें। ये मेंबरशिप ज्वाइन करके आपको काफी इंस्टेंट एक्सेसेस मिलेंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपको Kpop Audition को पास करने में, ताकि आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा हो सके।
कुछ मल्टीपल Benefits हैं जैसे कि loyalty badges, emojis and perks, member only chat rooms. यहाँ पर सिर्फ जो मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक अलग से चैट रूम बनाया जाएगा जहाँ पे सभी आप लोग बात कर सकते हैं और अपनी वरीज को सॉल्व कर सकते हैं कंसल्ट करके। मेंबर ओनली लाइव चैट्स, जितने भी मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक लाइव चैट मैं ऑर्गेनाइज करूंगी कुछ टाइम में, ताकि वो लोग अपने से बात कर सकें, सभी आप क्या फ्रेंड्स हो सकें और अपनी जो बातें हैं अपने एक दूसरे से शेयर कर सकें। पर्सनल चैट्स, इसमें आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हैं, अपनी वरीज और अपने जो भी आपको टिप्स चाहिए, कुछ भी ऑडिशन से रिलेटेड, ऑडिशन वीडियो से रिलेटेड सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। इसके साथ साथ वीकली और मंथली इवैल्यूएशन सेशंस, आपके ऑडिशन वीडियो और आपके ऑडिशन के डांस, सिंगिंग और फोटोज उनके आप मुझे सेंड कर सकते हैं ताकि मैं आपको इवैल्यूएशन कर सकूं, बता सकूं कि वो जो आपने फोटोज और वीडियोस बनाई है वो आपके जो ऑडिशन में अप्लाई करने के लायक है या नहीं है। अर्ली एक्सेस टू वीडियोस, जो मैं वीडियोस डालती हूँ उस पर आपको अर्ली एक्सेस मिल सके ताकि आप जल्द से जल्द अप्लाई कर सके, क्योंकि आप भी जानते हैं आजकल जो ऑडिशन होते हैं उनकी जो है जो ड्यूरेशन होता है वो होता है फोर्टी एट आवर्स का। आपको जल्द से जल्द अप्लाई करना होता है क्योंकि आजकल सीट्स बहुत ही जल्दी फुल हो जाती हैं, इसलिए आपको जल्दी से जल्द पता चल सके।
कि किसका ऑडिशन हो रहा है, कब हो रहा है, तो वो आपको मिल सकती है एक्सेस इस पर भी। और साथ ही प्रायोरिटी टू कमेंट्स, क्योंकि जो ये भी Kpop Audition's होते हैं वो ग्लोबल लेवल पे होते हैं, तो सभी लोग इसके लिए अप्लाई करते हैं, इसलिए जो मेरे पास कमेंट्स आते हैं वही बहुत ज़्यादा नंबर पे आते हैं, इसलिए मैं सिर्फ कुछ को ही रिप्लाई कर पाती हूँ, कुछ को नहीं रिप्लाई कर पाती हूँ। इसलिए अगर आपकी मेंबरशिप होगी तो आपके जो कमेंट्स हैं उनको मैं प्रायोरिटी दूंगी और उन्हें सबसे पहले रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। आप लोगों की मेंबरशिप को ज्वाइन करने से जो सपोर्ट मुझे मिलेगा, ना कि सिर्फ आप Benefits को रिसीव करेंगे बट आप मेरी भी मदद करेंगे, ताकि ऐसे ही मैं यूट्यूब पर वीडियोस को क्रिएट करती रहूँ और आपके Kpop Audition का पास करने में और आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा होने में एक जरिया बन सकूँ। So join the membership now.
सबसे पहले हम जान लेते हैं कि YGMM monthly audition है क्या। तो YGMM monthly audition एक तरह का मंथली ऑडिशन है जो कि ऑनलाइन ऑडिशन होता है, एक तरह का one on one online video audition, जिसमें एक आप होते हैं और आपके सामने एक इंचार्ज होता है YGMM की कंपनी का, और आप दोनों के बीच इस ऑडिशन होता है। ये जूम ऐप पे किया जाता है और ये ऑडिशन हर महीने होता है, तो आप इस हर महीने इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देर न करते हुए चलते हैं हम YGMM के इंस्टाग्राम के ऑफिशियल अकाउंट पर, जहाँ पे उन्होंने सभी डिटेल्स दी हुई है इस Kpop Audition से रिलेटेड। सबसे पहले आप अपना इंस्टाग्राम ऐप खोल लीजिए, उसके बाद आपको सर्च टैब में जाकर लिखना होगा YGMM। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने काफ़ी सर्चेज ओपन हो जाएंगी, तो आपको क्लिक करना है YGMM dash audition blue tick पर, क्योंकि यही है उनका ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने ओपन हो चुका है YGMM audition का इंस्टाग्राम का ऑफिशियल अकाउंट। यहाँ पर देखिए आप उन्हें फॉलो कर लीजिएगा ताकि आने वाले अपकमिंग Kpop Audition के अपडेट्स आपको मिलते रहें।
तो देखिए यहाँ पे उन्होंने YGMM के September monthly audition की डिटेल्स डाल दी हैं।
यहाँ पे सभी डिटेल्स दी हुई हैं, one by one, one by one मैं आपको सारी डिटेल्स वन बाय वन समझाते जाऊंगी, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं
Application period of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में। तो देखिए इस Kpop Audition में अप्लाई करने का जो एप्लीकेशन पीरियड है वो स्टार्ट होने वाला है एट ऑफ सितंबर से लेकर ये चलने वाला है ten September 11 A M K S T, यानी कि आप 8 सितंबर से लेकर 10 सितंबर तक इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ जो टाइम दिया गया है वो दिया है KST time zone में, यानी कि Korea Standard Time में। उन्होंने कहा है कि अगर कोरिया में जो है सुबह की 11 बजे होगी तब ये Kpop Audition क्लोज हो जाएगा। बट अगर बात की जाए इंडियंस के हिसाब से, तो इंडियंस के लिए मैं बता दूं कि इंडियंस के लिए ये Kpop Audition क्लोज हो जाएगा सुबह 7:30 बजे। यानी कि मान लीजिए अगर इन कोरिया में सुबह की 11 बज रही है और उस दिन Friday है, तो उसी दिन Friday के दिन ही आपके यहाँ इंडिया में बजेगी सुबह की 7:30। तो इसके अकॉर्डिंग आपको 10 सितंबर को सुबह की 7:30 बजने से पहले पहले आपको इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर देना है। और याद रखिएगा आपको डेडलाइन से पहले इस Kpop Audition के लिए अप्लाई करना है, क्योंकि अगर आप डेडलाइन के बाद अप्लाई करते हैं तो आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए मेक श्योर आप टाइम पे अप्लाई करें। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं audition qualifications of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में। तो देखिए इस Kpop Audition में अप्लाई करने के लिए कुछ क्राइटेरिया रखा गया है। पहला क्राइटेरिया तो ये है कि सिर्फ इस Kpop Audition में वही अप्लाई कर सकते हैं जिनका जन्म हुआ है 2004 से लेकर 2013 तक, सिर्फ और सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं।
इसका मतलब 2004 से लेकर 2013 तक के जितने भी बर्थ ईयर हैं अगर आपके, तो आप अप्लाई कर लीजिएगा।
दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे कोई भी जेंडर का लिमिटेशन नहीं है, यानी कि बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी चीज़ यहाँ पे नेशनलिटी का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, यानी कि आप कहीं के भी हो, India, Korea, China, Japan, USA, Pakistan, Australia, कहीं के भी हो, आप इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इन तीनों चीज़ों का अगर आपको ध्यान रहेगा तो आप अगर आप इसे क्वालिफाई करते हैं इस क्राइटेरिया को, तो आप इजीली इस Kpop Audition में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं
Audition date of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में। तो देखिए, अगर आप सक्सेसफुली अप्लाई करने में हो जाते हैं सक्सेसफुल, तो आपका जो ऑडिशन होने वाला है वो ऑडिशन की डेट दी गई है ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर। तो आपको याद रखना है कि आपको अपने फ़ोन में या आपके लैपटॉप में आपको पहले से ही जूम ऐप को डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि जो आपका ऑडिशन होने वाला है वो जूम ऐप पे होने वाला है। और आपको मैं फिर से बता देती हूँ, आपके ऑडिशन की डेट रहेगी ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं audition category of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में। तो देखिए, इसके ऑडिशन में अप्लाई करने की जो ऑडिशन कैटेगरीज हैं वो है singing, rap, dancing and other abilities. Other abilities में आपका आ जाता है अपीयरेंस और एक्टिंग। तो इन चारों कैटेगरी में से आपको किसी एक कैटेगरी के लिए अप्लाई करना होगा, किसी एक जनरे को ही आप चूज़ कर सकते हैं। तो जिसमें भी आप बेस्ट हो आप उस एक जनरे के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं how to prepare for audition categories of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में। तो देखिए, टोटल मिलाकर आपके सामने चार कैटेगरीज हैं, सिंगिंग, रैप, डांस और अदर कैटेगरी। अगर हम बात कर रहे हैं सिंगिंग के लिए, तो सिंगिंग के लिए उन्होंने कोई भी लिमिट नहीं दी कि आपको कौन सा गाना चूज़ करना है या कौन सा जनरे या किस लैंग्वेज का होना चाहिए। बट आपको याद रखना है कि आपको लाइव सिंगिंग करनी होगी और आप जो भी गाना प्रिपेयर कर रहे हैं वो आपका डेढ़ मिनट से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। सेकंड चीज़, अगर हम रैप की बात कर रहे हैं तो रैप में भी उन्होंने बता दिया है कि कोई भी लिमिटेड जेंडर नहीं है, आई मीन जनरे नहीं है और ना ही कोई लैंग्वेज का बैरियर आपके लिए रहेगा। आपके ऊपर आपको किस लैंग्वेज में गाना है और कौन से जनरे का रैप गाना है। और नेक्स्ट चीज़ ध्यान रखना है कि आपको लाइव ही रैप करना होगा और वो भी डेढ़ मिनट से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, डेढ़ मिनट से कम का ही आपको प्रिपेयर करना है, क्योंकि आपका लाइव होने वाला है सिंगिंग और रैपिंग दोनों ही। थर्ड बात कर ले डांस कैटेगरी की, तो डांस कैटेगरी में भी उन्होंने कोई भी लिमिट नहीं दी है म्यूज़िक के जनरे और उसकी लेंथ को लेकर। बट उन्होंने कहा है कि आपके जो गाना है उसकी जो लेंथ है वो डेढ़ मिनट ज़्यादा की नहीं होना चाहिए, यानी कि आप जो भी डांस प्रिपेयर करेंगे, जो भी डांस उन्हें करके दिखाएंगे वो आपका डेढ़ मिनट ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। और आपको याद रखना है कि आपको अगर वो आगे रहकर कोई भी गाना डांस करने का बोलते हैं तो आपको डांस करना आना चाहिए, आपको अपने आप को प्रिपेयर करना होगा। चौथा हमारे कैटेगरी आती है अदर एबिलिटीज़, जिसमें एग्जांपल मैंने बताया था आपको अपीयरेंस और एक्टिंग। तो इसमें आपको अपनी एबिलिटीज़ को दिखाना है, एक मिनट तक आपको एक परफॉर्मेंस दिखानी होगी जिससे आपकी अपीयरेंस और आपकी एक्टिंग शो हो सके।
आपके अंदर एबिलिटीज़ उन्हें दिख सके कि हाँ अगर आपके ऊपर कुछ काम किया जाए तो आप Kpop Idol बन सकते हैं। तो इन सभी चारों चीज़ों को आपको ध्यान रखना है जब भी आप इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं how to apply for YGMM September monthly audition 2023 के बारे में।
तो देखिए, इस Kpop Audition में अप्लाई करने के लिए आपको तीन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। पहला है तो आपको स्टेप ये फॉलो करना है कि आपको प्री अप्लाई करना होगा गूगल फॉर्म के थ्रू, या तो आप स्कैन कर सकते हैं क्यूआर कोड को, या फिर इस लिंक को आप कॉपी करके पेस्ट करेंगे गूगल पर तो आपके सामने थोड़ी देर में ओपन हो जाएगा गूगल एप्लीकेशन फॉर्म। तो पहला तो आता है कि क्यूआर कोड को स्कैन करना। तो देखिए आपको ये दिख रहा है क्यूआर कोड, इसे आपको स्कैन करना होगा। जैसे आप इसे स्कैन करेंगे तो आपके सामने ना गूगल एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक आएगी, उस पर आपको क्लिक करना होगा और फिर आपके सामने थोड़ी देर में गूगल एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। दूसरी चीज़, यहाँ पर मैंने आपको लिंक भी दी हुई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मैं लिंक दे दूँगी ताकि उस लिंक पे क्लिक करके आप सीधे इसके गूगल एप्लीकेशन फॉर्म को देख पाएंगे। सेकंड स्टेप, जैसे आपके सामने फॉर्म आ जाएगा आपको क्या करना है, सारी इन्फॉर्मेशन उसके अंदर फिल कर देनी है और अप्लाई कर देना है। अब जैसे आप अप्लाई करने का काम आपका पूरा हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या करना है, कंफर्मेशन ईमेल भेजा जाएगा। कंफर्मेशन ईमेल के अंदर आपको ऑडिशन की डेट, टाइम और जूम ऐप की लिंक दी जाएगी, जूम लिंक दी जाएगी। इसका मतलब यह है कि जैसे अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई तो कर दिया, मगर सिर्फ कुछ ही लोग जो है ऑडिशन दे पाएंगे, तो सिर्फ जो कुछ लोग ऑडिशन दे पाएंगे उन्हीं के पास एक कंफर्मेशन ईमेल आने वाला है, जिसके अंदर आपको ऑडिशन का डेट, टाइम और जूम की लिंक दी जाएगी, जिसके थ्रू आप इस Kpop Audition में अप्लाई कर पाएंगे, पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब चूंकि आपको कंफर्मेशन ईमेल आ चुका है तो तीसरी स्टेप आपको फॉलो करना होगा। आपको अटेंड करना होगा one on one audition online via Zoom app के थ्रू। जो भी आपको स्पेसिफाइड डेट और टाइम बताया गया है आपके उस कंफर्मेशन ईमेल में, उसी के टाइम पर उसी डेट पर आपको क्या करना होगा, आपका ऑनलाइन ऑडिशन देना होगा। जूम ऐप से वन ऑन वन ऑडिशन होने वाला है, यानी कि मैंने आपको बताया था एक आप होंगे और आपके सामने एक जज होगा, सिर्फ आप दो के बीच में ये ऑडिशन होने वाला है जूम ऐप पर। तो आपको अच्छे से अपनी तरह से प्रिपेयर कर लेना है और आपको उस लिंक में जैसे ही आप एंटर करेंगे आपको वेट करना है कि ताकि वो आपको अलाउ करे ऑडिशन देने के लिए, ठीक है। आपको वेट करना होगा ताकि वो आपको एडमिशन ले सकें आपका, यानी कि आप अप्लाई कर सकें। तो बस यही थी तीनों स्टेप्स आपको फॉलो करने होंगे अगर आपको अप्लाई करना है इस Kpop Audition के लिए।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं points to remember before applying for YGMM September monthly audition 2023 के बारे में।
तो देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि अगर आपने ऑडिशन दिया है YGMM monthly audition का, अगर आप ऑडिशन देने का अप्लाई कर पाए, यानी कि जैसे आपने अप्लाई किया और आप उन कुछ बच्चों में सिलेक्ट हो चुके हैं जो ऑडिशन देने के लिए हो चुके हैं, उनका ऑडिशन होने वाला है, जैसे कि जूम ऐप के थ्रू आप ऑडिशन देंगे, तो अगर ऐसा चांस आपको मिल चुका है तो आप एक बार अप्लाई करने के बाद सीधे छः महीने के बाद अप्लाई कर पाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि जितने भी सिलेक्टेड अप्लीकेंट्स हैं उन्हें कंफर्मेशन ईमेल भेजा जाएगा और ताकि वो ऑडिशन दे सकें।
और तीसरी चीज़ ये कि आपको जब भी ऑडिशन देना है तो याद रहे आपको ब्राइट स्पॉट में देना है, यानी कि आप थोड़ा उजाले में ही ऑडिशन दिया कीजिएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना है। आप जब भी ऑडिशन दें आप खुली जगह पर, और ताकि जहाँ पर ज़्यादा उजाला हो वहाँ पर, ताकि वो आपको अच्छे से क्लियरली देख सके और आपके डांस मूव क्लियरली देख सके, आपके फेशियल एक्सप्रेशन देख सके। ये सब चीज़ों को देता आपको याद रखना चाहिए। चौथा चीज़, अगर आप डांस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको याद रखना है कि जब आप अपनी वीडियो बना रहे हैं या जहाँ आप ऑडिशन दे रहे हैं तो आपकी पूरी की पूरी वो जो बॉडी है वो विजिबल होना चाहिए सामने जो बैठा हुआ जज है उसको।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं result announcement of YGMM September monthly audition 2023 के बारे में।
तो देखिए, इस Kpop Audition के जो 50 प्रीलिमिनरी क्वालिफायर्स होंगे उन्हें कांटेक्ट किया जाएगा ईमेल के थ्रू, यानी कि अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है इसका प्रीलिमिनरी राउंड तो 50 लोगों को ही सिलेक्ट किया जाएगा। उन 50 लोगों को कांटेक्ट किया जाएगा ईमेल के थ्रू कि आपने इस ऑडिशन को पास कर लिया है।
तो यही थी सारी information YGMM September monthly audition 2023 से related.
Hope I answered all your questions well, and that's it for today's video. I make more updates related to BTS, K-pop, Kpop audition tutorials, Kpop audition tips, life of K-pop trainee and idol, and Korean entertainment videos like this. You can check out my playlist of Kpop audition tutorials, Kpop audition tips, 24/7 always open ongoing auditions, and try out as many auditions as you can. And those who have queries related to video, ask me in my comment box. If you liked what you see, then make sure to click the subscription button. It will help me to grow, also encourage me to make more updates related to BTS, K-pop, Kpop audition tutorials, Kpop audition tips, and Korean entertainment videos like this in the future. And also help me to complete 10,000 subscribers soon. Love you all, stay safe. See you guys in my next video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel, Jayutube. Bye bye.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.